जीफांग आप डाउन्लोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री सुनिये ये साड़ी देखिए लड़की के लिए चुनी है मैंने अच्छी है, पर साथ में तुम लड़की को गहने भी दे देना इस घर की छोटी दुलन जो है हो और हाँ लड़की की मा को भी साड़ी दे देना और सुनो न, आज शाम को तुम अपनी नजर भी उतार लेना ए पूर्वा, इतनी जल्दी में कहा जा रही हो दादी, दादा जी को चाय चाहिए तेरे हाथ की हाँ, और अद्रक वाली जा, देया अरे, संभल कर जरा अब रहे दे, रहे दे, मैं देखती हूँ जा तू, पहले उनको चाय दे दे दादा जी, चाय पूर्वा के हाथ की चाय पीने के बाद देखना कैसी फूर्ती आती है आई, मुझे जल्दी से जल्दी देविका को देखना है अरे, ऐसे नाम क्या ले रही हो काकी बनने वाली है ना वो तुम्हारी अरे, पर मैं अभी दा को भी कहां काका बुलाती हूँ तुझे जिसको जो बुलाना है, बुला तू तो सबसे प्यार से बात करती है पर आपने मेरे साथ सही नहीं किया मैं? पूर्वा नहीं, तो क्या बाबा? दादा जी, अभी दा की शादी टै करते समय आप मुझे साथ में क्यों नहीं लेकर गए? पूर्वा शांती रखो दत्ता, रहने दे, ये ले माधव काका नहीं आया अब तक, मैं पता लगा दे इसको तो सभी की चिंता लगी रहती है मैं माधव मैंने अपना सारा बचपन कोकड में बिताया है मेरा घर, मेरे आई, बाबा, मेरे भाई, बहन, सभी इसी मिट्टी के बने हैं यहां के पेड, समंदर, काजू, आम, इन सबसे मेरा पुराना नाता है शहर में बसने के बाद भी इस जगह में ही कुछ ऐसा जादू है, जो मुझे हमेशा अपनी तरफ खीचता है आज मैं बहुत सालों बाद गाउं जा रहा हूं अपने छोटे भाई अभिराम की सगाई में अभी का का, आज तो कोई बहुत खुश नजार आ रहा है पर यह क्या? क्या हुआ? देवी का से भी ज्यादा अच्छा दिखना है आज आपको अब हीरो लग रहे हो वाल के नाता उठाता यह क्या ले आया पंडू? पत्ते किसके पत्ते? केले के? आपको नहीं पता अरे तुझे पान के पत्ते लाने को कहा था ना ऐसे ही तुझे बावला नहीं बुदाते दत्ता उसे एक काम बताया ना तो वो हमसे सत्रा काम करवाएगा जा और पान के पत्ते ला कौन से पत्ते बता कौन से तू निकल मैं देखता हूं क्या करना पान के पत्ते जाएगा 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 तू जाएगा जोप रही है नाना कोई नहीं जाने वाला जाना पड़ा तो आप ही जाओगे घर में शुपकार है तब तक रुखिये यह मेरे बाप में परिशानी है ना था ना था क्या हुआ ना ए नाना को संभाल नहीं तो उपार ले करके जा देखता हूं पुर्वा तू अंदर जा वा ध्यान मत दे जा ओ दूले राजा अरे अब मोबाइल पर खेलना बंद कर अरे भाई सगाई है तुमारी ए परमेश्रना ना था ए ना था आपने बुलाया ना हाँ सुन माधा और बहुरानी आ रही है उनका कबरा साफ कर दिया ना जी अब बस अच्छे से सगाई हो जाए वो भी दिये हुए मुहूरत में ठीक है कुए में नारियर डाल दिया ना जी अभी डालता हूं जाता हूं आची ज़रा संबल के स्पीड कम कर थोड़ी ओके मामा अभी राम नारिय लिया रखो हाँ हाँ रखो लुके नाथा नाथा आया अन्ना क्या हुआ आन्ना वो एमें डारियर डाला नहीं अभी डालता है चल्दी कर बादव को फोन करके पूछो कहां तक पहुचा है वो अरे धीरे धीरे हमें घर पे जिन्दा पहुचा आएगा ना तू डोंट वरी डाड ए भगवान ए इश्वर आप ही गाउं के ग्राम देवता पुल देवता वैसे ही वास्तु देवता इस घर की पीड़ा को धूर कर इन लोगों का पत्ता नारेल और घोड़े के नाल अर्पन की है उसे स्विकार करिए और आज के इस शुवकार को पूरा करिए किसी ने कोई गलती या भूल चूक की हो तो उसे माफ कर दीजिए और इन सबको आशिरवाद दीजिए और इस बच्चे के जीवन को सुखी और उसके संसार को खुशियों से भर देरे महराजा हालो काका हां कहां तक पहुंचे आप लो गभी वो हम बस पहुंचने ही वाले थे लेकिन रास्ते में गाड़ी खराब हो गई अच्छा तो अभी कितने टाइम लगेगा अच्छा दुलन पहुंच गई क्या नहीं पर घर में पूजा शुरू हो गई है इसलिए फोन किया अ मानो या ना मानो लेकिन लगता है आज कुछ तो गणबण होने वाली है माधा हो कुछ भी बोल रहे हों तुम कुछ भी क्या अरे आज आते वक्त दो तीन बार जान बची है हमारी और आप ये गाड़ी बंद पढ़ गई है देखो मन का वहम है तुम्हारा अच्छ अच्छ हमारे आइसे शुब समझते ना तुम तो जानती ही हो अच्छ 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 वहरी बेटा अरे वाँ चलो बेटो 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 और जल्दी चालो कर गणी देखो मैंने कहा था ना हमारे उपर का संका तल जाएगा अरे कितनी अंदश्रद्धा अरे असा कहते हैं बाबा बेटो अब हाँ चलो चलो बेटो बेटो बाटो माधो हो हाँ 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 आ आ रहाँ तु देवी का है ना अभी राम की होने वाली बीवी दुलहन जैसी सजी है इसलिए पहचाना